हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज दोस्तों 13 अप्रैल 2022 और 13 अप्रैल 2022 के जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं इन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो 13 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 13 अप्रैल को जलियांवाला जो बाग नरसंहार दिवस है उसके रूप में ये मनाया जाता है। जो अमृतसर में जलियांवाला बाग है वो 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को एक सभा रखी गई थी और उस सभा को भंग करने के लिए जो ब्रिटिश सरकार है ने सभा में उपस्थित लोगों पर जो गोलियों की बौछार कर दी और उस पर अनेक या उस दिन अनेक लोगों की हत्या हो गई थी और उस दिन को श्रद्धांजलि देने के लिए इस 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस के रूप में वो आयोजित है वो किया जाता है। और इस वीडियो की आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram जो चैनल है वहां से प्रत्येक वीडियो की पीडीएफ वो प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं Question नंबर वन से। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन है वो जरूर प्रेस करें ताकि Daily के जो वीडियो अपलोड कर रहा हूं उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। तो Question नंबर वन है कि माधवपुर मेला वो किस राज्य में मनाया जाने वाला एक सांस्कृतिक मेला है? तो माधवपुर है वो इसका आंसर दोस्तों गुजरात राज्य में। जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है इन्होंने गुजरात के जो माधवपुर है उसके तटीय गांव में पांच दिन का एक सांस्कृतिक मेला है जो वार्षिक माधवपुर मेले का उद्घाटन है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया गया। और ये मेला वो रुक्मणी के साथ जो भगवान श्री कृष्ण के विवाह का जश्न के तौर पर यह मनाया जाता है। और इसी तरह के कार्यक्रम है वो पूरे गुजरात और पूर्वोत्तर राज्यों में भी आयोजित है वो किए जाते हैं। और 2018 से जो केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से गुजरात सरकार ने मेले के दौरान जो कार्यक्रम है उनका आयोजन वो शुरू किया गया। अब गुजरात है तो गुजरात के अनुसार कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हो रहे हैं। तो गुजरात में निम्न जो त्योहार या उत्सव या मेले के रूप में मनाए जाते हैं, जैसे फर्स्ट है रण उत्सव। ये रण उत्सव है तो ये कच्छ के रण के शानदार सफेद रेगिस्तान के जीवन में आता है। और कच्छ उत्सव है ये नवंबर से फरवरी तक होता है और ये महोत्सव गुजरात की समृद्ध जो संस्कृति है उसको प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट है शामलाजी मेलो। और शामलाजी मेलो है वो भी तीन सप्ताह की अवधि की के तौर पे मनाया जाने वाला मेला है। और शामलाजी जो मंदिर है और ये त्योहार एक सांस्कृतिक और धार्मिक है जहां पर आने वालों के लिए अनुभव बहुत ही अच्छा होता है। और धार्मिक गीत का गाकर और पूजा करके इस भक्त है वो इस मंदिर में इस मेले के तो मेले को मनाते हैं। और नेक्स्ट है वो था मेला। और वो था मेला वो एक पशु व्यापार उत्सव है और यहाँ पर जानवर और उनके मालिकों को जो खरीदारों को आकर्षित करने के लिए अनेक प्रकार के विशेष रूप में उन जानवरों को तैयार करते हैं। और वो था मेला वो पवित्र नदियों के रूप में एक अत्यधिक पूजनीय मामला या मेले के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय पतंग उत्सव। और ये पतंग उत्सव है ये गुजरात में एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये मनाया जाता है और ये देश और दुनिया भर से जो पतंग प्रेमियों को होस्ट भी करता है गुजरात में, जो कुछ अनुकूल प्रतियोगिता करता है यहाँ पे और सभी जो रंग और आकार के पतंगों के तौर पर यहाँ पर ये अंतर्राष्ट्रीय पतंग उत्सव के रूप में भी काफी अच्छे तरीके से गुजरात में मनाया जाता है। नेक्स्ट है मोढेरा डांस फेस्टिवल और ये मोढेरा जो डांस फेस्टिवल है वो सूर्य मंदिर के जो वास्तु शिल्प चमत्कार पर आयोजित है ये मोढेरा डांस फेस्टिवल जो शास्त्रीय नृत्यों के द्वारा ये मनाया जाता है। और नेक्स्ट है भवनाथ महादेव मेला और ये भवनाथ महादेव मेला वो भगवान शिव को समर्पित है, जो एक आकर्षक मेला है जो गुजरात के लोगों के लिए काफी महत्वपूर्ण घटना है। जो भवनाथ महादेव मेला वो पांच दिनों तक चलता है और यहाँ पर जुलूसों में सजाया गया जो हाथियों का जुलूस है वो निकाला जाता है। और नेक्स्ट है भद्रा पूर्णिमा मेला और ये भद्रा पूर्णिमा मेला वो जो भद्रा पूर्णिमा मेला वो देवी अंबाजी के लिए तौर पर यह समर्पित है और इन्हीं के लिए मनाया जाता है। और ये अगस्त या सितंबर की पूर्णिमा के दिन जो यहाँ पर अंबाजी मंदिर में यह आयोजित किया जाता है और इस उत्सव के दौरान लगभग 700 छंद प्रार्थनाओं की यहाँ पे की जाती है। और नवरात्रि है, नेक्स्ट है नवरात्रि और ये नवरात्रि है ये गुजरात के लिए एक विशिष्ट दृश्य और आपकी कल्पना से बाहर जो एक अत्यंत ही आकर्षक तौर पर ये नवरात्रि यहाँ पर मनाई जाती है। नेक्स्ट है समुद्र तट का त्योहार, इसे बीच फेस्टिवल के रूप में भी जाना जाता है, जो समुद्र तट पर आयोजित किया जाता है ये। और एक मजेदार घटना है जहां पर स्थानीय लोग एक जैसे त्योहार में समुद्र तट को जो टिमटिमाती रोशनी के रूप में सजाते हैं और काफी आकर्षक रूप में ये गुजरात में वो मनाया जाता है। अब गुजरात है तो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। गांधीनगर है वो गुजरात की राजधानी है। और गुजरात से इंपॉर्टेंट फैक्ट और बनते हैं, जैसे गुजरात है वो पश्चिम भारत में स्थित एक राज्य है जिसे आप मैप में देख सकते हैं। और गुजरात के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र भाई पटेल और राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत। और गुजरात की स्थापना हुई थी एक मई 1960 को और गुजरात में टोटल जिले हैं तैतीस। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू कि विश्व में सोने का सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो कौन सा है? तो आंसर दोस्तों ये चीन। चीन के बाद जो भारत है वो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सोने का उत्पादक है और उच्च मांग के कारण जो वर्ष 21-22 है इसके वित्त वर्ष के दौरान जो भारत का सोने का आयात है वह तैतीस पॉइंट चौंतीस प्रतिशत से बढ़कर अब छियालीस पॉइंट चौदह बिलियन हो गया। और पिछले वित्त वर्ष में सोने का आयात था वो था चौंतीस पॉइंट बासठ सॉरी बासठ अरब रुपए। और पिछले वर्ष दौरान के दौरान सोने का आयात में वृद्धि ने जो व्यापार घाटे को बढ़ाकर अब एक सौ बानवे पॉइंट बिलियन डॉलर के करने में योगदान दिया, जो कि 2020-21 में ये एक सौ दो पॉइंट बासठ बिलियन डॉलर था। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री कि भारत सरकार ने भविष्य में परमाणु जो ऊर्जा संयंत्र लगाने के लिए कितने नए स्थलों के लिए सैद्धांतिक मंजूरी है वो प्रदान की है? तो आंसर दोस्तों ये पाँच को। जो भारत सरकार के द्वारा भविष्य में जो भी परमाणु ऊर्जा संयंत्र है वो लगाने के लिए पाँच नए स्थलों के लिए सैद्धांतिक मंजूरी वो दी है। और केंद्रीय परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष राज्य मंत्री प्रेजेंट टाइम में जितेंद्र सिंह, इन्होंने भी सरकार से प्रशासनिक मंजूरी वो ली है। और सरकार ने जो दस स्वदेशी रूप से निर्मित जो 700 मेगावाट के निर्माण के लिए एक वित्तीय मंजूरी है वो भी प्रदान की है, जिन्हें फ्लीट मोड में स्थापित वो किया जाएगा। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर कि मानव अंतरिक्ष उड़ान है उसका अंतर्राष्ट्रीय दिवस है वो किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर दोस्तों ये 12 अप्रैल को। और हर वर्ष जो मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये 12 अप्रैल को आयोजित किया जाता है। और ये दिन है वो उन्नीस सौ इकसठ में जो यूरी गागरिन की ऐतिहासिक जो अंतरिक्ष यात्रा है उसकी वर्षगांठ के रूप में ये मनाया जाता है। और अप्रैल में 12 अप्रैल से पहले निम्न दिवस है वो मनाए जाते हैं, जैसे एक अप्रैल को उड़ीसा स्थापना दिवस के रूप में, दो अप्रैल को विश्व ऑटिज्म दिवस के रूप में, चार अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खदान दिवस के रूप में, और पाँच अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में, और छह अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में, और सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में, दस अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस के रूप में, और ग्यारह अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस के रूप में, और बारह अप्रैल को विश्व मानव अंतरिक्ष यात्री दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फाइव कि किस देश ने हेलिना गाइडेड मिसाइल का सिस्टम है उसका सफलतापूर्ण परीक्षण है वो किया है? तो आंसर है दोस्तों ये भारत के द्वारा किया गया है। जो भारत है इन्होंने राजस्थान के जो पोखरण रेंज में दुनिया का सबसे उन्नत टैंक है जो रोधी हथियारों में से एक हेलिना है, इस गाइडेड मिसाइल सिस्टम का सफलता सफलतापूर्ण जो परीक्षण किया है। और इस मिसाइल को एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, A L H advance light helicopter, इससे लॉन्च किया गया था। और डीआरडीओ के मुताबिक माने तो हेलिना सिस्टम में दिन एवं रात हर मौसम में ये हिट रहने करने की क्षमता इसमें है। और ये पारंपरिक और विस्फोट प्रतिक्रियाशील कवच के साथ दुश्मनों के टैंक को मार गिराने में भी ये सक्षम है। नेक्स्ट Question है Question नंबर सिक्स कि विश्व बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक गुजरात सरकार की जो मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस परियोजना के लिए कितने करोड़ रुपए का ऋण वो प्रदान करेंगे? तो आंसर दोस्तों ये सात हजार पांच सौ करोड़ रुपए का। जो वर्ल्ड बैंक है या विश्व बैंक है इन्होंने और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है ए आई आई बी, इनमें गुजरात सरकार की जो मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस परियोजना के लिए अब सात हजार पांच सौ करोड़ रुपए का ऋण वो प्रदान करेगा। और इसका उद्देश्य है कि जो गुजरात राज्य में जो शिक्षा की गुणवत्ता उसमें सुधार करना।
और मिशन स्कूल ऑफ एक्सीलेंस परियोजना के अंतर्गत जो राज्य में अगले पांच वर्ष सालों या पांच वर्षों में दस हजार करोड़ रुपए खर्च वो करेगी। और राज्य के सभी जो पैंतीस हजार एक सौ तैतीस जो सरकारी स्कूल हैं और पांच हजार आठ सौ सत्तावन अनुदान प्राप्त स्कूलों को ये कवर है वो करेगी। नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन कि भारत और किस देश ने वॉशिंगटन में टू प्लस टू रक्षा और विदेश मंत्रालय वार्ता का आयोजन किया है? तो आंसर दोस्तों ये अमेरिका में। जो भारत और अमेरिका है इन्होंने 11 अप्रैल 2022 को वॉशिंगटन में टू प्लस टू जो रक्षा और विदेश मंत्रालय वार्ता इसका आयोजन किया। और इस वार्षिक बैठक में भारत की ओर से जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भाग लिया था। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट कि आरबीआई के अनुसार जो कार्डलेस कैश विड्रॉल है वह किस प्लेटफॉर्म के माध्यम से प्रस्तावित है? तो आंसर दोस्तों ये यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस या यूपीआई से। जो आरबीआई के अनुसार देखें तो कार्ड रहित जो नगद निकासी या कार्डलेस कैश विड्रॉल जो केवल कुछ बैंकों के द्वारा पेश की गई थी, अब सभी बैंकों और एटीएम में यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस है यूपीआई के माध्यम से ये उपलब्ध है वो कराई जाएगी। और यूपीआई का उपयोग है वो कस्टमर प्राधिकरण के लिए किया जाएगा और इस कदम से लेन देन में भी आसानी होगी और धोखाधड़ी को भी खत्म करने की उम्मीद है वो आरबीआई के द्वारा जताई जा रही है। अब और आरबीआई तो आरबीआई के अनुसार कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर, जैसे आरबीआई के प्रेजेंट टाइम गवर्नर है शक्तिकांत दास और आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। और आरबीआई की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन कि अविश्वास प्रस्ताव के बाद पाकिस्तान के तेईसवें प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? तो आंसर दोस्तों ये शहबाज शरीफ को। जो पाकिस्तानी मुस्लिम लीग है एन, उनके नेता हैं शहबाज शरीफ। इन्होंने पूर्ववर्ती जो इमरान खान है इनके खिलाफ एक अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था और उसके बाद पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री के रूप में शहबाज शरीफ है वो इन्होंने शपथ ली। और तीन बार के पूर्व जो प्रधानमंत्री रह चुके हैं नवाज शरीफ, इनके छोटे भाई हैं ये शहबाज शरीफ जो देश के तेईसवें प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं। नेक्स्ट Question है Question नंबर टेन कि किस ऑस्ट्रेलियाई विकेट कीपर बल्लेबाज ने विकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा वो की है? तो आंसर दोस्तों ये पीटर नेविल ने। जो ऑस्ट्रेलियाई विकेट कीपर है पीटर नेविल, इन्होंने तेरह साल तक खेलने के बाद अब क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। और इन्होंने सत्रह टेस्ट में और सत्रह टेस्ट और नौ जो टी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से खेलने वाले पीटर नेविल हैं, इन्होंने अपना जो आखिरी इंटरनेशनल जो क्रिकेट मैच है वो दो सर सॉरी साल 2016 में खेला था। और पीटर नेविल के पास 310 से भी अधिक केस लेने का रिकॉर्ड है वो इनके नाम है। और इन्होंने लगातार 17 मैच खेले, लेकिन बल्ले से केवल बारह सॉरी बाईस पॉइंट अट्ठाईस की औसत से इन्होंने रन बनाए, जिसमें केवल 3 हाफ है वो सेंचुरी शामिल है। और पीटर नेविल को आप पिक में देख सकते हैं, ये ऑस्ट्रेलियाई एक विकेट कीपर बल्लेबाज है। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार है वो किसे प्रदान किया जाएगा, और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और पीछे के वीडियो में भी आपको Question दिया था कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किए गए सुपर ऐप का नाम क्या है, तो आंसर दोस्तों ये यूनियन NXT, option number C. जो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया इन्होंने यूनियन एनएक्सटी है इससे अपना एक सुपर ऐप है वो लॉन्च किया है। और ये बैंकिंग सुपर ऐप है वो अनिवार्य रूप से एक सब एक ही प्लेटफॉर्म पर जो भुगतान और ऑनलाइन शॉपिंग, बिल भुगतान, रिचार्ज, निवेश, ऋण और फंड ट्रांसफर जैसी सेवाओं को ये जोड़ती है। चलो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you all of you.